TRAVEL वीडियो नहीं होगी। आज हम कंपेयर करेंगे iPhone 13 pro max जो कि अभी हाल फिलहाल में 14 सितंबर को लॉन्च किया है आई एप्पल ने, और iPhone 12 pro max को जो कि अक्टूबर 13 लास्ट ईयर लॉन्च किया था। सो, ये वीडियो हम उनके लिए लेके आ रहे हैं जो भी आईफोन बायर्स हैं और जो आईफोन एंथुसियास्ट हैं, वो इजीली कंपेयर कर पाएँ, सेलेक्ट कर पाएँ उनको कौन सा आईफोन लेना ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसमें हर एक हम छोटी से छोटी डिटेल्स के आईफोन के सॉफ्टवेयर और हार्डवेयर के बारे में जानेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं गाइज़। इस साल हमें देखने को मिल जाता है नया कलर। जी हाँ, ये ब्लू, पैसिफिक ब्लू इस साल हमें नहीं मिलेगा। पैसिफिक ब्लू, पैसिफिक ब्लू की जगह हमें मिलेगा सेरा ब्लू। सो अभी हम इसमें कंपेयर करेंगे mainly bionic chips, battery capacities, camera, display brightness और द सेलुलर डेटा वगैरह की लिए। ओके हैं कैपेसिटीज़ आपको आपकी बार वन टी बी तक मिल सकती है। हाँ जी गाइस, वन टी बी तक आईफोन में आ चुकी है कैपेसिटी। ओहो, कई तो कंप्यूटर्स में भी इतनी कैपेसिटीज़ नहीं होती। और डिस्प्ले फाइव जी है जब की बार डेवलप किया है। ओके, वो हम आगे देखेंगे। बैटरी और बायोनिक चिप्स ए फिफ्टीन और ए फोर्टीन में कंपेरिजन होगा। तो चलिए शुरू करते हैं साइज़ और वेट से। जो साइज़ है अब की बार थोड़ी सी डेप्थ में ज़्यादा इंक्रीमेंट है, वेट थोड़ा सा और बढ़ गया। अब हमें मिलता है 240 ग्राम्स 228 ग्राम से। स्प्लैश प्रूफ, डस्ट रेसिस्टेंट और जो चिपसेट रहेगा वो हमारे बहुत बड़ा इम्प्रूव्ड चिपसेट हमें मिलने को मिलता है। तो जो चिपसेट में न्यूरल इंजन है वो हमें न्यू मिलता है। जी हाँ, न्यूरल इंजन आप इजी वर्ड्स में कह सकते हो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंसी, जो कि जैसे कि हम कंप्यूटर में डेटा फीड करते हैं, ह्यूमन ब्रेन का जो डेटा है हम कंप्यूटर में फीड करते हैं और कंप्यूटर उसकी कंप्यूटेशन करके एक अलग एवेल्युएशन करता है। वो एक ह्यूमन की तरह परफॉर्म करने के लिए उसको बनाते हैं। तो उसका न्यूरल इंजन और भी ज़्यादा इम्प्रूव्ड है। फाइव कोर जी पी यू मिलेगा, बहुत ही पावरफुल, जी हाँ सबसे पावरफुल चिपसेट होगा इस साल आईफोन 13 में जितने भी मोबाइल हैं धरती पे। ओके गाइस, बहुत ही पावरफुल होने वाला है। डिस्प्ले में बहुत ज़्यादा इम्प्रूवमेंट किया है, तो आप देख सकते हैं 120 हर्ट्ज़ की डिस्प्ले हमें इस साल देखने को मिलेगी, जो कि बहुत ही स्मूथ हमें फील देगी। एक स्क्रॉलिंग स्मूथ होगी जिससे हमें लेस ब्लर मोशन होगा, और जो कि गेमर्स होते हैं उनके लिए बहुत ज़्यादा काम आने वाली है ये 120 हर्ट्ज़ की स्क्रीन। और जो 60 हर्ट्ज़ पहले जैसे कि हमें आईफोन 12 में देखने को मिलता था, आईफोन 12 प्रो में देखने को मिलता था निट्स, अब की बार जो ब्राइटनेस है वो ऑलरेडी इंक्रीज़ कर दी है इन्होंने। जी हाँ, 800 से हम आ चुके हैं 1000 निट्स पे गाइस। और बहुत शानदार इसका ब्राइटनेस होने वाली है। साइज़ एंड वेट की हम ऑलरेडी बात कर चुके हैं। बहुत ज़्यादा वेट तो डिफरेंस आया नहीं, बट थोड़ा सा 10-12 ग्राम भी बहुत ज़्यादा होता है, क्योंकि जो सेमीकंडक्टर्स इतने ज़्यादा भारी हो जाते हैं उनमें। कैमरा, हाँ जी, तो आपका फेवरेट आ चुका है सेक्शन कैमरा। कैमरा में बहुत ज़्यादा बड़ा इम्प्रूवमेंट आ चुका है गाइस, साइज़ में भी, अपर्चर्स में भी और मोड्स में भी। सबसे पहले हम बात करेंगे जो कि आप देख सकते हैं 2.2 अपर्चर से हमारा हो गया है 2.8 अपर्चर टेलीफोटो में। टेलीफोटो लेंस मेनली होता है आपके थोड़ी सी दूर पे जो आप फ़ोटोज़ खींचते हो उस पर, जिससे आपका पीछे वाला ब्लर होता है। और गाइज़ अब की बार जितना अपर्चर कम होगा, वाइड एंगल में आप देख सकते हो अपर्चर कितना कम हो चुका है, है ना। अपर्चर 1.5 अपर्चर हो चुका है 1.6 के। गाइज अपर्चर का मीनिंग क्या होता है? जितना जितना ज़्यादा कम अपर्चर होगा, ओके, उतनी ज़्यादा लाइट वो पास करेगा, और जितनी ज़्यादा लाइट पास करेगा आपकी फ़ोटो और भी ज़्यादा अच्छी आएगी और ज़्यादा ब्राइट आएगी, और डेप्थ है वो ज़्यादा शैलो हो जाएगी। जो फील्ड ऑफ डेप्थ है तो शैलो डेप्थ ऑफ फील्ड आपको मिलेगी, जिसकी वजह से आप ब्लर ज़्यादा कर सकते हो बैकग्राउंड को, आगे वाले फोरग्राउंड को और ज़्यादा ब्लर कर पाओगे। तो बहुत बड़ा इम्प्रूवमेंट होता है ये जो अपर्चर्स होते हैं। ऑप्टिकल जूम्स में आपको देखने को मिल सकता है, पहले 2.5x था 12 में, और अब की बार third three x optical zoom मिलेगा हमें, थ्री एक्स ऑप्टिकल जूम मिलेगा हमें प्रो के कैमरास में। हाँ हाँ, एच डी आर फोर के साथ और भी बेहतरीन हमारी क्वालिटी फ़ोटो के लिए H D R four photographic styles. Photographic styles guys वो होंगी कि आप इस कौन से सीन में, इस सीन में, इस प्लेस पे आपकी कौन से अच्छी फ़ोटो आएगी, कौन से पोज में अच्छी फ़ोटो आएगी, कौन से एंगल से अच्छी फ़ोटो आएगी, तो वो इस साल आप कर पाएंगे डिसाइड इसमें देख के। और गाइस पहले वीडियो रिकॉर्डिंग पे जाने से पहले मैं पहले आपको कैमरा मॉड्यूल दिखा देता हूँ कि क्या डिफरेंस आए हैं साइज़ में फिज़िकली। ये है guys iPhone 13 Sierra blue, iPhone 13 pro Sierra blue, और ये है iPhone 12 pro gold colour. So अभी मैं जूम इन करके देख सकते हैं आप, मैंने यहाँ से लाइन खींची, जो ये दोनों आईफोन है ये एग्जैक्टली मैंने आई एप्पल डॉट कॉम से लिए हैं, और आप देख सकते हैं जो मैंने लाइंस खींची हैं वो कट कर रही हैं आपकी बार एप्पल के एकदम बीच से, और जो साइड वाले पोर्शन है, जो साइड के बटन्स हैं उसको भी कट कर रही है नीचे जो कैमरा मॉड्यूल है।
जब हमने स्केल लगा के देखा। और आप आईफोन 12 प्रो का देखते हैं मैक्स, जी हाँ दोनों मैक्स हैं, प्रो मैक्स। आप देख सकते हैं जो यहाँ बटन्स हैं, कितना ज़्यादा डिफरेंस है इन बटन्स में, क्रॉस में। और यहाँ पे एप्पल मॉड्यूल जो है, जहाँ पे एप्पल का हमें लोगो मिल जाता है शानदार सा, उससे कितना लेफ़्ट साइड में अभी रह गया। मीन्स छोटे कैमरे हैं 11 प्रो मैक्स के और बड़ा मॉड्यूल है इस साल के 13 का। तो चलिए गाइस आगे हम <clears throat> वीडियो की बात करते हैं। वीडियो रिकॉर्डिंग में बहुत ही शानदार मोड्स आए हैं आपकी बार, सिनेमैटिक रिकॉर्डिंग मोड, जिससे कि आप पूरी सिनेमा वाली फील ले सकते हैं, पूरा सिनेमा की तरह शूट कर सकते हैं। जैसे कि सिनेमा में पीछे ब्लर हो जाता है अगर जो आपको बैकग्राउंड, जब आपको ऑब्जेक्ट है, जैसे पहले क्या होता था, पहले जो सिनेमैटिक मोड जब नहीं था एकदम प्लेन होता था, पीछे वाला कुछ ब्लर नहीं होगा, आगे वाला कुछ ब्लर नहीं होगा। अब की बार आप सेलेक्ट कर सकते हैं ऑब्जेक्ट को, बैकग्राउंड में ब्लर ज़्यादा चाहिए या फोरग्राउंड में ब्लर ज़्यादा चाहिए, जैसे कि मूवीज़ में होता है। बट इनको एटलीस्ट सिक्सटी एफ पी एस देना चाहिए था, ये क्यों भाई थर्टी एफ पी एस क्यों देते हो? जी हाँ guys, pro tip sixty F P S अगर आप यूज़ करोगे तो उसे स्टेबलाइजेशन बहुत शानदार मिलती है आपको, as as good as gimbal. Okay, और प्रोरीज टेक्नोलॉजी ऑब्वियसली जो जूम कैपेबिलिटीज़ हैं, ऑप्टिकल जूम आपको इतना मिल जाता है। गाइस ऑप्टिकल जूम और डिजिटल जूम में क्या डिफरेंस है? ऑप्टिकल जूम आपके जो कैमरा है वो खुद आगे पीछे होके एडजस्ट करता है। ओके गाइस, और जो ऑप्टिकल जूम कैमरा खुद आगे पीछे होके एडजस्ट करता है, और जो डिजिटल जूम होता है वो सॉफ्टवेयर का जूम होता है, जो कि चिपसेट है उससे ज़्यादा अभी हमें जूम देखने को मिल जाता है सेवन एक्स से नाइन एक्स तक। स्लोमोज आपको सेम मिल जाएगी, नाइट मोड आपको हर कैमरे में मिलेगा। ओ नाइट मोड टाइम लैप्स, बहुत ही शानदार टाइम लैप्स आने वाले हैं रियली गाइस। आईफोन थर्टीन से पहले मैं आईफोन इलेवन यूज़ कर रहा था। आईफोन इलेवन में काफ़ी इशूज़ आते थे इस चीज़ से रिलेटेड कि टाइम लैप्स में अंधेरा हो जाता था टाइम लैप्स बनाते बनाते। ये एक अच्छी चीज़ है आईफोन थर्टीन और इलेवन में। और फ्रंट कैमरा अपर्चर में कोई डिफरेंस नहीं है, अपर्चर में कोई डिफरेंस नहीं है, बट आपको यहाँ पे एच डी आर फोर मिल जाता है। और यहाँ जो फ्रंट कैमरा जो कि आपको सुंदर बनाता है, उसमें अब आप वीडियो में भी सुंदर लगने वाले हैं गाइस सिनेमैटिक मोड के साथ। और नाइट मोड ऑलरेडी होता है आगे वालों में भी, आईफोन इलेवन में नहीं था। सो चलो कोई नहीं। सेलुलर वायरलेस ऑल सेम, पूरा चिपसेट जो मॉड्यूल है सेलुलर एंड वायरलेस का वो सेम है। सिक्योर ऑथेंटिकेशन भी, फेस जो शानदार face detection, face recognition type technology Apple की, वो भी सेम है अब की बार। बहुत ही सिक्योर बताते हैं इसको। सिक्योर एप्पल का कार्ड, एप्पल पे, ये सारी facility all same. Audio calling all same, audio playbacks all same. हाँ जी, ऑडियो प्लेबैक्स में बड़ा डिफरेंस आने वाला है बैटरी में, हम आगे देखेंगे। बैटरी एंड पावर आ चुकी है, जो कि बहुत बड़ा कंसर्न होता है गाइज, जो कि हैवी यूज़र्स होते हैं, गेमर्स होते हैं, वीडियोग्राफर्स होते हैं, या फिर और ज़्यादा एडिटिंग वगैरह एडवांस में अपने आईफोन पे ही वो करते हैं, उनके लिए बहुत ज़्यादा अच्छी खबर है कि गाइस बैटरीज आपकी बढ़ चुकी हैं, बैटरी साइज़ आपकी बढ़ चुकी है as compare to iPhone 12। iPhone 13 में बैटरीज बहुत शानदार आ चुकी हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं four three five two M H की बैटरीज हैं। पहले थी आपको three six eight seven M H की बैटरी प्रो में मिलती थी। और प्लेबैक्स आपको इसकी वजह से आपको बहुत ज़्यादा अच्छे मिलने वाले हैं। Twenty two twenty eight hours का डिफरेंस, ओ गॉश, एट आवर्स का डिफरेंस बहुत ज़्यादा होता है। ऑडियो प्लेबैक्स भी आपको फिफ्टीन आवर्स का ऑडियो प्लेबैक्स मिलेगा। जो फास्ट चार्जर केबल है, ये जो ऑब्वियसली बोथ आर कैपेबल, हाँ हाँ, बट जो फास्ट चार्जर केबल है और चार्जर है हमें अलग से लेना पड़ता है। ऊप्स, यहाँ पे हमें खर्चा करना ही पड़ेगा क्योंकि आईफोन ने बंद कर दिए हैं चार्जर के अडेप्टर्स देने। अब हम सेंसर्स पे आ जाते हैं। सेंसर आर ऑल सेम, सारे सेंसर मौजूद हैं इस फ़ोन में। सिम कार्ड स्लॉट में जी हाँ, अब की बार एक मैग्निफिसेंट डिफरेंस आने वाला है फ़ोनों की दुनिया में। ड्यूल ई सिम सपोर्ट के साथ एक नैनो सिम और दो ई सिम आप यूज़ कर पाएंगे आईफोन 13 में। और ये डिफरेंस तीनों सारे फ़ोन्स में आईफोन 13 के, आईफोन 13 में भी, आईफोन 13 प्रो में भी लाइटनिंग कनेक्टर्स हमें यहाँ मिलेगा। और इसी के साथ हमारा कंपैरिजन ख़त्म होता है आईफोन 13 और 12 का। So thank you for watching guys, hope you enjoyed the video. So give like and thumbs up to our video and stay happy and beautiful. Bye bye.